हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल AYURVEDIC TIPS में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पुत्र प्राप्ति के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूं, जिसको अपनाकर अगर आप सही ढंग से इसको अपनाते हो, इसको प्रयोग करते हो तो आपको पुत्र की प्राप्ति निश्चित है। तो दोस्तों, प्रयोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों, नीचे दिए गए बेल आइकन को आप दबाना ना भूलें, ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं तो वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, बेटा हो या बेटी, दोनों ही एक समान हैं। आज के समय में बेटियां भी बेटों से कम नहीं है। घर के संस्कार और माहौल इस बात का निर्धारण करते हैं कि आपका बेटा या आपकी बेटी कैसी होगी। लेकिन आज भी लोगों की सोच संकीर्ण है कि अगर उनको पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई तो उनका वंश कैसे आगे बढ़ेगा। इसी चाहत में बहुत से लोग दवाइयों का सेवन करते हैं और बहुत से तरीकों को अपनाते हैं। वैसे अब ये सोच धीरे-धीरे बदलती जा रही है। खासकर पढ़े लिखे लोग और बड़े शहरों में रहने वाले अब पुत्र पुत्री दोनों ही में कोई भेद नहीं करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको पुत्र प्राप्ति के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूं, जिसे अगर सही ढंग से और नियमित रूप से इसको प्रयोग किया जाए तो आपको पुत्र की प्राप्ति निश्चित है। दोस्तों, पुत्र प्राप्ति के लिए स्त्री और पुरुष को लगभग छह महीने पहले ही तैयारी करनी पड़ती है। पति को दूध से बनी हुई चीजें जैसे पनीर, दूध, मक्खन, मावा और रबड़ी आदि इन सभी चीजों का सेवन करना चाहिए और साथ ही में हर तरह की खटाई से परहेज करना चाहिए। तो मैं प्रयोग बता देता हूं कि इस प्रयोग के लिए आपको क्या-क्या चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए अश्वगंधा की जड़ों का चूर्ण। ये पुत्र प्राप्ति के लिए एक असरदार व अचूक उपाय है। इसके लिए आप 25 ग्राम अश्वगंधा की जड़ों का चूर्ण ले लीजिए और इसे आप आधा लीटर पानी में डालकर तब तक उबालते रहें जब तक कि ये इसका एक चौथाई भाग शेष ना रह जाए। इसके बाद इसमें आप 100 एम एल दूध मिला दें और फिर से इसे आप गर्म करें और इसे उबालते रहें जब तक ये 50 एम एल शेष ना रह जाए। जब ये 50 एम एल यानी कि आधा रह जाए तब इसमें आप आधा चम्मच देसी घी को मिला दें। इस बने हुए मिश्रण को आप हर रोज सुबह खाली पेट तीन से चार महीनों तक नियमित रूप से इसको सेवन करें।
ये सबसे असरदार व अचूक उपाय है। इसके साथ ही बताई गई बातों का आप ध्यान रखें और खटाई का बिल्कुल ही परहेज रखें। इसको सेवन करने से आपको शत प्रतिशत लाभ होगा। तो दोस्तों, बहुत ही आसान है, पर आपको इससे शत प्रतिशत लाभ होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.